जनाब असलाम वालेकुम रूल नंबर फाइफ के साथ मैं आपके साथ हूँ आज रूल नंबर फाइफ पर हम बात करेंगे बहुत सिंपल बात है कोई ज्यादा लंबी बात नहीं है एक बड़ी सिंपल सी बात है कि अगर आप लोगों पे बिलीफ करेंगे तो फिर एंड अप आप नुफसान में होंगे रियालिटी क्या है जो चार्ट पे आपको नजर आ रहा है जो मार्केट आपको दिखा रही है आप अकसर ऐसा देखते होंगे कि कोई आदमी आपको कहता है कि फलाना स्टॉक बाई कर लो वो यह नहीं बताता कि यह स्टॉक कहां तक जाएगा इस स्टॉक का स्टॉप लॉस क्या होगा यह सब नहीं बताता वो कहता है ये अच्छा है बाइ कर लो बाइ कर लिया अब वो नीचे आ गया जब वो नीचे आ गया तो अब वो कहता है इसको रख लो ये उपर जाएगा रख लिया कितने दिन रखेंगे क्या टाइम फ्रेम है वो ये भी नहीं बताएगा ठीक है market क्या बता रही है कि वो बतद्रीज नीचे जा रहा है अगर फर्स कर लीजे थोड़ी देर के लिए कि वो नीचे जाके उपर आएगा तब भी ये बात खलत है इसलिए कि अगर वो नीचे जाके उपर आएगा तो जहां से वो reverse लेगा मैंने वहां से बाए करना है क्योंके वहां मुझे टेकनिकली reverse सिगनल मिलेगा तो मैं क्यों न उसको वहां बाए करूँ मैं यहां बाए करके इंतजार करता रहा हूँ फिर यहां आए उसके बाद फिर उपर जाए और मेरी energy exhaust हो जाएगी यहां से यहां तक जब वो नीचे आएगा तो मैं अपने आसाब पर खाबू छोड़ चुका होँगा frustration level मेरा बढ़ चुका होगा और जब यह वापिस आएगा तो मैं यहां पर exit हो जाऊँगा और यह मेरी buy price थी point समझ रहे हैं आप तो सब में पहले इस reality को याद रखी है कि market जो है जूट नहीं बोलती है जूट हम बोल सकते हैं और जूट हम बोलते क्यों है मुक्तलिफ reasons होती है एक तो rumor होती है एक आदमी जान बूच के जूट नहीं बोलता उसका कोई दोस्त कहीं से कुछ सुन लेता है वो उसको बता देता है या एक बात दूतरे से फैलती है एक आदमी कहता है यह अच्छा लग रहा है दूतरा आदमी उसमें तोड़ा add-on करता है क्यार इसमें पांच रुपे की move नदर आ रही है कोई कहा उसको पांच रुपे को परसंट में ले आता है कहता है यह तीन परसंट उपर जाएगा इस तरह चीज़े तब्दील होती चले जाती है फिर जो स्पेकुलेटर होते हैं वो भी चीज़ों को इस तरह हाइप क्रियेट करवाते हैं ठीक है तो बहराल ये तमाम अवामिल जो हैं वो मार्केट के मुकाबले में जूट बोल सकते हैं मार्केट क्या है मार्केट जो हो रहा है वो दिखा रही है मार्केट इस नाटिंग बट दी रिफलेक्शन आफ हुमन बिहेवियर जो उस वक्त human behave कर रहा है जो trader behave कर रहा है वो उस वक्त आपको दिखा रही होती है तो क्या अच्छा नहीं है कि हम reality पे believe करें हम लोगों पे believe करें तो इस इस rule का मकसद मेरा समझाना यही है कि please please realities पे believe करें legitimate बात पे believe करें सिर्फ लोगों के अगर लोगों की inside news है लोगों की सुनना चाहते हैं सुनिये उसको analyze कर लीजे उसको technically check कर लीजे डबल चेक कर लीजे सिर्फ सुनते ही trade में आप enter मत हों अगर फर्स कीजे कोई कहता है कि जी फलाना stock उपर जाएगा okay सुन लें उसको आकर चेक करें उसके fundamental देखें उसकी technical position देखें फिर अगर वो अच्छा है तो जरूर एंटर हो मैं यह नहीं कह रहा कि आप कहां नहीं बन कर लें हो सकता है वो insider news ठीक हो आपको कोई अच्छी news मिल रही हो मगर उसको आप चेक करें बगहर चेक किये और चेक करने के पैमाने दो ही है fundamental और technical fundamental आपको उसकी fundamental values बता देता है टेकनिकल आपको यह बता देता है किस जगा पे एंटर होना है I hope के मेरा यह point आपको समझ में आया होगा बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने का अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो comment box में जरूर हमें बताईए और इसको like करें हमारे channel को subscribe करें शुक्रिया